Hello and welcome friends, Microsoft Excel की एक बहुत ही बहतरीन वीडियो, आइए दिखाता हूँ आज के वीडियो में खास क्या है, क्योंकि हर बार तो कुछ खास दिखाता ही हूँ आपको, तो आइए देखते हैं, यहाँ पर यह एक्सल ओपन है, आप देख सकते हैं, यह एक्सल ओपन है, अब अगर मैं इस पर क्लिक करता हूँ, यहाँ पर देखिए, इस पर क्लिक करता हूँ, तो यह हालाइट हो जाता है, एक्टिव जैसे इसे करता हूँ, तो यह हालाइट हो जाता है, अगर यहाँ पर क्लिक करता हूँ, तो यह हालाइट हो जाता है, ठीक है, अगर इस पर क्लिक करता हूँ वो ही highlight होता हुआ नजर आ रहा है देखिए यहां पर double click किया यह भी active हो गया यहां पर यह पूरा ही active हो गया उपर वाला देख सकते हैं यहां पर गया तो यह वाला पूरा active हो गया तो जो भी cell को हम active कर रहे हैं जो भी row को हम active कर रहे हैं वो highlight हो जा रहा है आप देखिए यह cell हो तो क्या करना पड़ेगा आएर HPD सबसे पहलेए यहाँ पर वही सेम data मैंने कॉपई किया हुआ है और यह देख सकते हैं यह अमारा data है करना क्यह होगा आपको सबसे पहला काम क्या आपको जाना होगा conditional formatting का मिलेगा Home ten me आपको conditional formatting नाम का एक option मिलता है और यही पर आपको चले जाना है यह data आपका selected है पूरा और conditional formatting पर जाकर के यहाँ पर new rule पे click करना है और यहाँ पर यह select करना है use formula to determine which cells to format इस पर click करके यह box में आ जाना है box में आ करके एक function type करना है cell क्या type करना है cell c e double l यह type कर दिया हमने और यहाँ bracket को किया open ठीक है और bracket को open करने के बाद dubited quotes में लिखेंगे row इस तरीके से ठीक है bracket को close करेंगे और close करने के बाद is equal to row कर दिया हमने यहाँ पर bracket open किया फिर close किया तो यह आपको type कर देना और type करने के बाद यहाँ पर format पर जाना है हम चाहते हैं कि यह yellow color में highlight हो जाए तो यहाँ पर yellow color चूज कर लिया ok कर दिया और ok करने के बाद यहाँ से ok कर दिया तो यह उपर वाला yellow color में हो गया लेकिन यह क्या यहाँ पर क्लिक कर रहा हूं तो यह तो हालाइट ही नहीं हो रहा है यहाँ पर यह इस पर क्लिक कर दिया तो यह हालाइट हो गया आप देखिए इस पर क्लिक कर दिया यह हालाइट हो गया इस पर क्लिक कर दिया यह हालाइट हो गया जिस पर भी आप क्लिक करेंगे ना वह एक्टिव सेल या active row highlight हो जाएगी जैसे एक्टिव इसी को अगर मैं कर दूँ तो यह हालाइट हो जाएगा देख रहे हैं यहाँ पे click कर दिया यह highlight हो गया तो यह बड़ा असान है easy way में आप कर लेंगे उमीद करता हूँ कि बात समझ में आई होगी कि आपको कैसे यह करना है यहाँ पर click करेंगे यह highlight हो जाएगा जब इसको हटाना होगा तो वाप इसी data को select करके हमें कहा जाना है conditional formatting में new rules पर जाना है और new rules के उपर click नहीं करना है clear rules पर click कर देना है और यहाँ पर देखिए all selected cells से यह rule clear हो गया अब आप इस पर click करेंगे active page है कुछ भी करें यह highlight नहीं होगा ठीक है तो highlight करने का तरीका मैंने बता दिया एक बर फिर से देख लिए कि इसको select करना है select करके और फिर conditional formatting में जाना है और यहाँ पर आपको new rule पर जाकर के एक जो यहाँ पर option है use a formula to determine which cells to format इस पर click करके is equal to का निशान लगाना है यहाँ पर cell लिखिएगा और cell लिख करके bracket को open कीजेगा और यहाँ लिखिएगा row ठीक है इस तरीके से लिख करके bracket को close कीजेगा is equal to row row लिखा हमने bracket open किया और close किया close करने के बाद क्या करना है यहाँ से जाके format पर click करना है और format पर click करके इसको जिस भी color से highlight करना चाहते हो कभी-कभी क्या होता है border ही लगा देना चाहते है तो यहाँ पर border भी आप दे सकते हैं ठीक है आपको जैसी इच्छा वो काम कर सकते है आप यहाँ पर fill आलम fill ही करना चाहते है तो यह fill पर click करके ok कर दिया और यहाँ से ok कर दिया तो यह उपर वाला highlight होगी आप इस पर click करेंगे यह highlight इस पर click करेंगे यह highlight वही चीज जो मैंने पहले बताई थी उमीद करता हूँ बात समझ में आ गई होगी कि यह कैसे करना ठीक है